नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं rajcomics की एक और मज़ेदार comics, VINASHKARI TALWAR. VINASHKARI TALWAR, लेखक TARUN KUMAR VAHI, चित्रांकन RAM VAIKAR, संपादन मनीष चंद्र गुप्त। आम्रपुष्प के राजा नागराजन अपने एक गुप्तचर से यह समाचार सुनकर क्रोधित हो गए। ओह ओह, तो राजा शूलबाहु आम्रपुष्प पर चढ़ाई करने आ रहा है। जी महाराज, एक विशाल सेना के साथ जो कल संध्या तक नगर की सीमा पर पहुंच जाएगी। यह सुनते ही राजा गंभीर हो उठे, फिर बोले, महामंत्री जी, हमारी अस्त्र पूजा अर्चना की व्यवस्था की जाए। जो आज्ञा महाराज, मैं अभी सारी व्यवस्था किए देता हूँ। राजा नागराजन विशेष रथ पर सवार होकर भव्य राज मंदिर की ओर चल पड़े, जो महल से कुछ ही दूर स्थित था। अरे महाराज, महाराज अपने विशेष रथ पर अवश्य ही राज्य पर युद्ध के बादल मंडरा रहे हैं। ठीक कहते हो, इस रथ पर महाराज शस्त्र पूजा के लिए ही निकलते हैं। देखते ही देखते युद्ध की बात नगर में जंगल की आग के समान फैल गई। उधर सारथी ने रथ को राज मंदिर के सामने पहुंचकर रोका। तब महामंत्री जी, कल शाम तक मंदिर के भीतर कोई न जाने पाए और सेनापति जी को सेना की तैयारी का हमारा आदेश दीजिए। जो आज्ञा महाराज। इतना कहकर महाराज मंदिर की ओर बढ़ गए। मंदिर के भीतर राजपुरोहित ने उनका स्वागत करते हुए कहा, आइए महाराज, शस्त्र पूजा की सभी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। उसके बाद मंत्रोच्चारण के साथ आरंभ हुई शस्त्र पूजा। ओम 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 ओम। अगले दिन शस्त्र पूजा के पश्चात इस तलवार को ग्रहण कीजिए महाराज। देवी के वरदान के कारण यह तलवार जिसके हाथ में होगी, विजय श्री उसके कदम चूमेगी। जय माँ। तलवार हाथों में लेते ही राजा नागराजन के नेत्रों में अश्रु भर आए। वे बोले, मुझे क्षमा करना देवी माँ, यह तलवार आज फिर मानवता की भलाई और दुष्टों के नाश के लिए ही उठा रहा हूँ मैं। और फिर अगले दिन सूर्य की किरणों का धरती पर स्पर्श पड़ते ही दोनों ओर से युद्ध का शंख बज उठा। राजा शूलबाहु अपनी विशाल सेना लेकर राजा नागराजन की सेना पर और राजा नागराजन की सेना शूलबाहु की सेना पर टूट पड़ी। आम्रपुष्प पर कब्जा कर लो, टूट पड़ो बहादुर सैनिकों, आम्रपुष्प हमारी जन्मभूमि है, दुश्मनों को चीर डालो, मार डालो। घमासान लड़ाई छिड़ गई। दोनों राजाओं के रथ आमने सामने थे। तलवारें आपस में टकराकर बिजलियां उत्पन्न कर रही थी। राजा नागराजन के प्रत्येक वार से उनकी दिव्य तलवार से बिजलियां उत्पन्न होती और हाय मैं मरा, देखते ही देखते शूलबाहु की आधी से अधिक सेना उन अद्भुत किरणों की शिकार हो गई। बचाओ! आह! यह चमत्कार देख स्वयं शूलबाहु की बुद्धि उलट गई। यह कैसा चमत्कार है? मेरी तलवार से टकराते ही राजा नागराजन की तलवार मेरे ही सैनिकों का काल बन रही है। इसी पर राजा नागराजन की अद्भुत तलवार सोच में डूबे हतप्रभ से खड़े शूलबाहु की गर्दन की ओर लपकी और इसे ही कहते हैं किस्मत का उपहार। राजा शूलबाहु की गर्दन धड़ से जुदा होने में केवल कुछ ही पल शेष बचे थे कि युद्ध समाप्ति का शंख बज उठा। ओह, सूर्यास्त हो गया। राजा नागराजन का हाथ रुका का रुका रह गया। दूसरे ही क्षण वे दांत पीसते हुए कह उठे, शूलबाहु, आज तो तू मेरे हाथों से बचकर लौट रहा है, लेकिन कल मैं तुझे रणभूमि से जीवित नहीं लौटने दूंगा। सूर्यास्त होने के साथ ही युद्ध बंद हो गया। राजा शूलबाहु ने खेमे में पहुंचते ही आदेश दिया, खेमे उखाड़ लो, हम वापस लौट रहे हैं। और फिर शूलबाहु की सेना रातों रात गधे के सिर का सींग बन गई। उधर प्रातः जब राजा नागराजन के पास यह सूचना पहुंची, क्या शूलबाहु अपनी सेना के साथ भाग गया? जी महाराज, यह सत्य है। महाराज, मुझे लगता है शूलबाहु को इस तलवार की दिव्य शक्ति का एहसास हो चुका है और अब वह कभी वापस नहीं लौटेगा। आप ठीक कहते हैं महामंत्री जी, और एक प्रकार से यह अच्छा ही हुआ, अन्यथा आज फिर न जाने कितने ही निर्दोष प्राणों की बलि युद्ध में चढ़ जाती। अब मेरे लिए क्या आज्ञा है महाराज? युद्ध में शहीद हुए वीर सैनिकों की विधवाओं व बच्चों की देखभाल का उचित प्रबंध करो और महामंत्री जी, अब इस दिव्य तलवार की हमें आवश्यकता नहीं रही, अतः इसे राज मंदिर में वापस ले जाने की तैयारी की जाए। जो आज्ञा महाराज। उधर शूलबाहु अपनी इस हार पर तिल मिलाया हुआ था और कह रहा था, नहीं सेनापति वीरभद्र, युद्ध में जो अक्ल व ताकत का इस्तेमाल करना जानता है, जीत उसी की होती है। लेकिन महाराज, इस प्रकार छिप कर भाग आने में हमारी कायरता सिद्ध हुई है और अगर हम अगले दिन के युद्ध का इंतजार करते तो पूरी सेना के साथ ही मारे जाते। राजा नागराजन अपनी दिव्य तलवार के द्वारा तबाही मचा देते और हम हाथ पर हाथ रखकर देखने के अलावा कुछ न कर पाते। हम आम्र पुष्प पर आक्रमण अवश्य करेंगे वीरभद्र, लेकिन तब जब वह दिव्य तलवार हमारे पास होगी। मैं कुछ समझा नहीं महाराज। हमें वह दिव्य तलवार चाहिए सेनापति, जो रणभूमि में किसी भी युद्ध का रुख पलट सकती है, और यह कार्य भी हम तुम पर ही सौंपते हैं। अगर तीन दिनों के अंदर हमें वह तलवार नहीं मिली तो तुम्हारे लिए मृत्यु दंड हमने सोच लिया है सेनापति वीरभद्र। आप बेफिक्र रहे महाराज, मैं उस तलवार को प्राप्त करने के लिए अपनी जान लड़ा दूंगा। उसी दिन सेनापति वीरभद्र अपने कुछ विश्वास पात्र सैनिकों के साथ आम्र पुष्प की ओर प्रस्थान कर गया। हा हा हा, एक बार यह तलवार मेरे हाथ लग जाए, उसके बाद मैं राजा नागराजन को वो सबक सिखाऊंगा कि हा हा हा।
शीघ्र ही सेनापति वीरभद्र आम्र पुष्प की सीमा पर बने कुछ पुराने खंडरों के निकट जा पहुँचा। ठहरो, यहाँ से आगे हमें पैदल जाना होगा, सन्यासियों का वेश धरकर। सेनापति वीरभद्र के आदेश पर सैनिकों ने घोड़े वहीं छोड़ दिए और सन्यासियों का वेश धर लिया। ओम, क्यों, कैसा दिखता हूं मैं? वाह, पूरे संन्यासी, हा हा हा। अचानक सेनापति चिल्लाया, भीम सिंह संभलो, काला तेंदुआ, भीम बचो। लेकिन इससे पहले कि तेंदुआ भीम सिंह तक पहुँच सकता, भीम सिंह की उंगलियों में एक तीव्र चमक उत्पन्न हुई। हवा में कुछ सरसराया और दूसरे ही पल तेंदुए का मृत शरीर उनके कदमों में पड़ा था। यह तो मर गया। घातक विष में डूबी ये कील इसकी मौत का कारण है। भीम सिंह, आज फिर तुमने अपनी श्रेष्ठता जाहिर कर दी। हाँ, वो तो है। इस विद्या को सीखने के लिए मैंने दिन रात एक कर दिया था। अब हमें और अधिक समय व्यर्थ न करके तुरंत राज मंदिर पहुंचकर वह दिव्य तलवार अपने अधिकार में कर लेनी चाहिए। हम तैयार हैं, चलिए सेनापति जी। उसके बाद वे राज मंदिर की ओर चल पड़े। राज मंदिर के बाहर चार पहरेदार पहरे पर तैनात रहते थे। इन चारों पहरेदारों को ठिकाने लगाकर ही हम भीतर जा सकते हैं। यह काम कौन सा मुश्किल है, हम चारों एक एक से निपट लेंगे। तत्पश्चात चारों विभिन्न दिशाओं में बट गए और आह, उफ, ओह, मार्ग साफ होते ही चारों मुख्य द्वार पर आ पहुंचे। यह देख सेनापति वीरभद्र भी वहां पहुंचता हुआ बोला, जल्दी करो, भीतर चलो। मंदिर का द्वार खोलकर सब भीतर आ गए, जहां पर दिव्य तलवार सुशोभित थी। यही है वो दिव्य तलवार। दिलावर सिंह, जल्दी करो, उठा लो इसे। अब यह कहाँ भागी जा रही है, इस पर हमारा कब्जा ही समझो। दिलावर सिंह ने आसन पर रखी तलवार एक ही झटके में उठा लेनी चाहिए। यह तलवार पाकर महाराज की प्रसन्नता का कोई ठिकाना नहीं रहेगा। लेकिन दूसरे ही पल वह चौंक पड़ा। अरे यह क्या, तलवार उठ क्यों नहीं रही? उसने दोनों हाथों से तलवार उठाने की चेष्टा में अपनी संपूर्ण शक्ति लगा डाली। पसीने पसीने हो गया वह, किंतु तलवार न उठा सका। यह देख सेनापति उसके निकट पहुंचता हुआ तीव्र स्वर में बोला, क्या बात है दिलावर सिंह, तुम्हारे पसीने क्यों छूट रहे हैं? तलवार क्यों नहीं उठा पा रहे हो तुम? सेनापति जी, ये यह तलवार तो उफ बहुत भारी है, इसे उठाना मुझ अकेले का रोग नहीं। क्या? भीम सिंह ने आगे बढ़कर कहा, तुम पीछे हटो, इसे मैं उठाता हूँ। भीम सिंह ने तलवार उठाने की चेष्टा की। आए, कमाल है। यह देख सेनापति ने आदेश दिया, तुम सब मिलकर इस तलवार को उठाओ कमबख्तो। चारों जी जान से उस तलवार को उठाने में जुट गए, लेकिन तब भी वे तलवार को हिला तक न सके। ये यह तो वाकई बहुत भारी है। अंततः जब सब थक कर चूर हो गए। हमें क्षमा कीजिए सेनापति जी, यह तलवार उठाना हमारे बस का रोग नहीं है।
अवश्य ही इसमें कोई माया जाल है जो यह हमसे उठ नहीं रही है। ओह, इसका मतलब हमें खाली हाथ ही लौटना होगा। और फिर जब सेनापति वीरभद्र ने महल में लौटकर अपनी असफलता की सूचना राजा शूलबाहु को दी। क्या? लेकिन यह कैसे हो सकता है? युद्ध में तो महाराज नागराजन ने वह तलवार उठा रखी थी और यकीनन नागराजन तुम्हारे इन सैनिकों से अधिक ताकतवर नहीं हो सकता। क्षमा करें महाराज, किंतु यह सत्य है कि हम पांचों मिलकर भी उस तलवार को हिला तक न सके, फिर उठाना तो दूर रहा। हा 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 हा। तभी एक अट्टहास गूंज उठा। सामने खड़े व्यक्ति को देखते ही शूलबाहु क्रोधित स्वर में बोला, कौन हो तुम? इस गुस्ताखी का दंड जानते हो? अवश्य जानता हूँ महाराज, किंतु गुस्ताखी माफ। अगर आप मुझे दंड देंगे तो फिर मैं उस दिव्य तलवार की भेंट आपको क्यों देने लगा? दिव्य तलवार की भेंट? हाँ राजन, सोच लो, तलवार चाहिए या दंड देना है? अगर तुम हमें वह तलवार ला दो तो हम तुम्हें तुम्हारी मुंह मांगी वस्तु इनाम में देंगे। तो फिर यह समझ लीजिए महाराज कि जादूगर चामुंडा की मदद से वह तलवार आपको मिल गई। फिर उसी रात राज मंदिर के निकट, कल रात की घटना के बाद आज मंदिर पर कई सैनिकों का पहरा है। सैनिकों से तुम निपटो, मैं तो तलवार मंदिर के बाहर ले आऊंगा। भीम सिंह की विषभुजी कील मारक शक्ति एक बार फिर काम आई। फट सटाक, रास्ता साफ है, चले आओ जादूगर चामुंडा। तीनों शीघ्रता के साथ भीतर पहुंच गए। भीतर पहुंचते ही जादूगर चामुंडा तेजी के साथ किसी मंत्र का जाप करने लगा। जय चामुंडा शक्ति, गुरु भैरवनाथ, कपाल तोड़ माया जाल। फिर देखते ही देखते तलवार आसन से उड़कर हवा में तैरने लगी। हा हा हा, यह चामुंडा शक्ति है। जल्दी करो, मंदिर से निकलो, जिधर हम जाएंगे यह तलवार उसी तरफ चलेगी। ओह! तीनों तेजी के साथ मंदिर से बाहर आ गए। उनके पीछे ही पीछे तलवार भी उड़ती हुई बाहर निकल आई। महाराज तलवार पाकर तुम्हारी प्रत्येक इच्छा पूर्ण कर देंगे जादूगर चामुंडा। उधर अगले दिन प्रातः ही जब राजपुरोहित अपनी पुत्री पुष्पगंधा के साथ राज मंदिर पहुंचे और उन्होंने मंदिर के कपाट खुले हुए देखे। हे भगवान, अनर्थ हो गया, दिव्य तलवार गायब है। अब क्या होगा बापू? क्या वह आकाशवाणी सत्य हो जाएगी? जब देवी ने आपकी तपस्या पर प्रसन्न हो यह दिव्य तलवार देते हुए कहा था, भक्त, यह दिव्यास्त्र मैं तुझे वरदान के रूप में सौंप रही हूँ। मेरी पूजा के पश्चात यह शस्त्र तू जिसे भी देगा वह युद्ध में हमेशा अजय रहेगा। इसी के साथ देवी अंतर्ध्यान हो गई और एक आवाज गूंज उठी, याद रखना, जिस दिन यह तलवार तेरे हाथों से निकल गई उस दिन से इस राज्य का सर्वनाश आरंभ हो जाएगा। और उस आकाशवाणी का स्मरण होते ही राजपुरोहित भयभीत से महल की ओर लगभग दौड़ ही पड़े।
उफ, तुरंत महल में चलकर यह समाचार महाराज को देना होगा।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।